अस्सलामुअलैकुम everyone, welcome back to Masters. आज के इस वीडियो में हम करने वाले हैं sta301 का क्विज़ नंबर 3, जिसकी ड्यू डेट 24 जुलाई है और 23 को ओपन हुआ है, मतलब एक डे है आपके पास इसको करने का। और क्विज़ में लेक्चर नंबर 28 टू लेक्चर नंबर 34 इंक्लूड है। यहाँ पर मैंने आपके लिए एक पेयर जो है सॉल्व किया है और इसको मैं एक्सप्लेन भी करूँगी ताकि आपकी हेल्प हो जाए, क्योंकि एम सी क्यूज़ के रिपीटेशन के चांसेस होते हैं। सो, पहले क्वेश्चन जो था हमारा क्या था कि which type of data is use in the binomial distribution. Binomial distribution में कौन से तरह का डाटा यूज़ होता है? तो डिस्क्रीट ओनली डाटा हमारे पास इस्तेमाल होता है, ठीक है। बाइनोमियल में आपने याद रखना है कि कौन कौन सी तरह का डाटा यूज़ होता है, डिस्क्रीट डाटा होता है इस्तेमाल, ठीक है। और हमारे पास नेक्स्ट एमसीक्यू, एमसीक्यू नंबर 2 है, in the method of moments how many equation are required for finding two unknown parameter population parameter. इसका आंसर 257 पेज में हम देख लेते हैं, आपने वो देख लेना है। उसमें इसका आंसर 2 नहीं लिखा हुआ, एक्चुअली उसमें लिखा हुआ है कि जितने, उनका कहने का मतलब as many the unknown parameters उतने ही हमारी इक्वेशंस होंगी, मतलब जितनी हमारी इक्वेशंस होंगी उतने ही हमारे पैरामीटर्स होंगे। तो यहाँ पर हमें पैरामीटर्स कितने दे दीजिए, 2। सो डेफिनेटली हमारी जो इक्वेशंस बनेंगी वो भी हमारे पास 2 बनेंगी। इसका करेक्ट ऑप्शन 2 हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 है हमारे पास कि एम्पेरिकल रूल के हिसाब से हाउ मच डाटा लाइज इस से लेकर इस तक। अब अगर देखें यहाँ पर 2 सिग्मा है, ठीक है, तो इसका मतलब कि 95.44 होगा, ठीक है। ये आप चेक कर लें 223 पर, ये 223 जो पेज नंबर है वो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो वहाँ से आप ज़रूर देखिएगा। अभी वेट अ मिनट, मैं खुद ओपन कर लेती हूँ क्योंकि मैंने अभी इसको अपने जो हैंड आउट्स थे उनको स्प्लिट कर दिया। अगर आप ये हैंड आउट चाहते हैं तो हमारा ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं और मैं इसका हैंड आउट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगी ताकि आप इजीली ये हाईलाइटेड हैंड आउट्स जो है इस्तेमाल कर सकें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और अगर आप स्टैट्स की प्रिपरेशन अच्छी करना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर स्टैट्स के लेक्चर्स भी पड़े हुए हैं। चलें, अब मैं बात करी थी इसके बारे में। आपने याद रखना है कि अगर हमारे पास यहाँ पर 1 सिग्मा होगा तो हमारे पास 68.26 होगा। अगर 2 सिग्मा होगा यहाँ पर इस पोर्शन में तो हमारे पास 95.44 होगा। अगर यहाँ पर 3 सिग्मा होगा तब 99.73 होगा, ठीक है, ये आपने याद रखना है। तो इस तरह जो 2 सिग्मा था तो इसका जो करेक्ट ऑप्शन बनेगा वो 95.44 होगा। नेक्स्ट हमारे पास है कि जो यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन होती है वो क्या होती है, वो एक कंटिन्यूस डिस्ट्रीब्यूशन है। क्यों कंटिन्यूस? कंटिन्यूस में कोई गैप नहीं होता, राइट। तो जब हमने यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन आपको पता होना चाहिए किस तरह होती है कि हर बार जो probability के चांसेस होते हैं वो सेम होते हैं, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है कि normal approximation to the binomial distribution is used when. अब जो नॉर्मल जो हम यूज़ करते हैं बाइनोमियल का केस जो होता है, यहाँ पर एक दो ही सेम ऑप्शन है जो बार बार दी गई हैं और यहाँ पर बोथ ऑफ द अबव ही होगा, मतलब ये दोनों ऑप्शन सेम है, मतलब एन पी जो है हमारा जो प्रोडक्ट होगा एन पी का वो क्या होना चाहिए, वो बड़ा होना चाहिए 5 से, ठीक है। तो इसका answer both of the above होगा। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट वाला, ये क्वेश्चन की नंबरिंग चेंज है लेकिन है ये टोटल टेन, ठीक है। इन हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन, आपको पता है हाइपर ज्योमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन का फॉर्मूला यहाँ पर पूछा गया है, पेज नंबर टू हंड्रेड एंड ट्वेल्व फोर्टीन पर इसका फॉर्मूला है पूरा, तो उस हिसाब से वहाँ पर थोड़ा चेंज फॉर्मूला लिखा हुआ है, यहाँ पर थोड़ा चेंज है, ठीक है। उन्हें पूछा इसलिए इस तरह इस लिहाज से, इसलिए हमने इसको इस, यहाँ पर ये करेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास यहाँ चेक कर लेना है, ठीक है, अपने हैंड आउट्स पर पेज नंबर 214 पर, ठीक है। ये जो पेज नंबर इसलिए मेंशन किया ताकि आप एक बार नज़रसानी कर लें, ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है if the second moment ratio is less than three the distribution will be. आपने पेज नंबर 23 खोलना है, वहाँ पर एक पूरा पैराग्राफ है जो हाईलाइट किया हुआ है। उसमें क्या है कि अगर हमारे पास जो मोमेंट रेशो होगी वो लेस देन थ्री होगी तो प्लेटिकर्टिक होगा, अगर जो मोमेंट रेशो ग्रेटर देन थ्री होगी तो हमारे पास लेपोकर्टिक होगा, ठीक है। ये आपने देख लेना है, ही तरह से आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, हमारे पास जो पॉपुलेशन जो है वो दी हुई है वो सिक्सटी है, सैम्पल साइज हंड्रेड दिया हुआ है। आपको क्या कह रहे हैं, आपने स्टैंडर्ड एरर फाइंड करना है, ठीक है। स्टैंडर्ड एरर का फॉर्मूला ये होता है sigma divide by under root N. Under root N हमारे पास जो है हंड्रेड है, एन एन का अंडर रूट जब हमने लिया तो हमारे पास टेन बच गया, ऊपर हमारे पास सिक्सटी था तो इसका आंसर आ गया हमारे पास सिक्स, ठीक है। यहाँ पर फॉर्मूला इसलिए लिखा है क्योंकि इसके रिलेटेड और भी क्वेश्चन आ सकते हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है कि रन, ये आप स्टेटमेंट गौर से पढ़ें। A random sample size n drawn from a normal population with population mean 50 sigma 10, then the mean of the sampling distribution of the sample mean. क्या आप पूछ रहे हैं सैम्पलिंग, हमें क्या पूछ, हमसे सैम्पलिंग डिस्ट्रीब्यूशन का सैम्पल मीन पूछ रहे हैं, तो सैम्पल मीन जो है पॉपुलेशन मीन ही होता है, ठीक है। ये दोनों म्यू होते हैं और दोनों इक्वल होते हैं, तो इस हिसाब से इसका आंसर फिफ्टी बनेगा, ठीक है। Fifty is the correct option. Last हमारे पास है कि जो रेंज है अपर ज्योमेट्रिक की वो क्या है, रेंज में हमारे पास ज़ीरो से लेकर एन और के इंक्लूड होते हैं, तो करेक्ट ऑप्शन ये है। उम्मीद करती हूँ कि आपको ये क्विज़ जो है समझ आया होगा अच्छे से। और क्विज़ जो है थोड़ा सा ट्रिकी होता है, आप जो है अपने साथ हैंड आउट्स ओपन करें और हैंड आउट से ही आता है, ठीक है। तो आपने समझ कर स्टेटमेंट्स को अच्छे से पढ़ना है और तब जो है क्विज़ अपना अटैम्प्ट करना है। Thank you so much for watching the video. Stay connected with Master for such videos.